Hello dear friends, welcome to nursing success point. तो आज जो अपन डिस्कस करने वाले हैं वो करेंगे CHN के 8 टेस्ट पे, जिसमें मोस्ट ट्वेंटी टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू पे डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू होने वाले हैं। CHO exams, NORCET and और भी एनसीएल एग्ज़ाम है, BFHU exam है, बहुत सारे एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि आपको वन बाय वन में क्वेश्चंस पढ़ के बताऊंगा ऑप्शंस, तो आपको राइट आंसर जो है वो कमेंट करना है और टोटल आपके कितने राइट होते हैं वो मेरे को लास्ट में बताना है आपको कमेंट करके। तो बढ़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चंस की ओर। अपना आज का जो पहले क्वेश्चन रहने वाला है वो रहने वाला है three C, three C use during a home delivery. तो बेसिकली आपने पढ़ा होगा जब डिलीवरी करवाते हैं तो उसकी थ्री सी अपन टेक्निक्स यूज़ करते हैं। थ्री सी का मीन्स क्या होता है? तो ऑप्शन ए के अंदर होता है clean hand, clean instruments and clean garments. Option B है clean hands, clean surface and clean cord care. Option C के अंदर clean surface, clean thread, clean cord. Option D के अंदर नन ऑफ द अबव। तो राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं आप, मैं आपको टाइम दूंगा फाइव सेकेंड का, तो जल्दी से आप राइट आंसर पुट करें। इसका जो राइट आंसर होगा वो होने वाला है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट जो अपन जो फोकस करते हैं मेनली अपना कोई भी प्रोसीजर हो, अपना जो मेन मोटो रहता है वो रहता है हैंड वॉशिंग पे। तो क्लीन हैंड यहाँ पे होने चाहिए, क्लीन हैंड होंगे तब इन्फेक्शंस होने के चांसेस कम हो जाते हैं। और क्लीन सरफेस होनी चाहिए, क्लीन सरफेस होनी चाहिए जहाँ पे अपन डिलीवरी करवा रहे हैं वो सरफेस क्लीन होनी चाहिए। एंड जो नेक्स्ट जो है क्लीन कोड केयर, अपन जो मेन जो अपन डिलीवरी कराते हैं जो मेन जो पार्ट होता है इन्फेक्शन होने के वो कोड से होते हैं, जो अम्बिलिकल कोड होती है उससे होने के चांसेस रहते हैं। तो उसके लिए अपन क्लीन असेप्टिक टेक्निक का यूज़ करना है, तो क्लीन कोड केयर होनी चाहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होने वाला है, emblems for under five clinic contains the following objectives except. Under five clinics नाम सुना होगा, उसमें जो कंपोनेंट्स है उसके बेसिकली जो उसके ऑब्जेक्टिव है उसमें से जो तीन ऑब्जेक्टिव हैं और एक को छोड़ के एक ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, तो कौन सा नहीं होगा? Option A immunization, option B adequate nutrition, option C protect the childhood disorder, option D care of illness.
तो राइट आंसर कमेंट करें। इसका जो बेसिकली राइट आंसर होने वाला वो होने वाला option C, protect the childhood disorder. ये फैमिली जो अंडर फाइव क्लिनिक वो नहीं होगा। तो यहाँ पे C option is the right answer. Next question, which is the not elements of communications. Communications काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है जिसके बारे में अपन फाइव कंपोनेंट्स भी पढ़ते हैं। इसके बारे में मेनली जो कंपोनेंट्स होते हैं वो, तो इसके जो मेनली एलिमेंट्स होते हैं, इसके कंपोनेंट्स होते हैं, जो इसके मेथड होते हैं, उसमें से तीन मेथड है इसके, एक्स एक को छोड़ के, एक्सेप्ट के अंदर भी पूछ सकते हैं क्वेश्चंस। तो ऑप्शन ए के अंदर है message, option B sender, option C option B sender, option C attention, option D channel. तो राइट आंसर कमेंट करें जल्दी से। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेन जो कंपोनेंट होते हैं कम्युनिकेशंस के, आपने पढ़े होंगे। सबसे पहले क्या होता है, मैसेज, मैसेज देन जो सेंडर होता है एंड देन रिसीवर होता है। एक क्या होता है, रिसीवर, रिसीवर याद रखना आपको। देन चैनल भी होता है एंड एक होता है रिसीवर। देन रिसीव करने के बाद में क्या होता है, उसका रेस्पॉन्स, रेस्पॉन्स में क्या होता है, फीडबैक, फीडबैक। तो ये जो है पांचों कंपोनेंट्स होते हैं। और ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा, अटेंशन नहीं होता है इसके अंदर, तो option C is the right answer, C यहाँ पे राइट आंसर होगा। Next question, which of the following is the not a two way communications. कौन सा टू वे कम्युनिकेशंस नहीं, ये क्वेश्चन आपने बहुत बार देखा होगा, एग्जाम में पूछते हैं। ऑप्शन ए के अंदर lectures, option B panel discussions, option C group discussions, option D symposiums. तो राइट आंसर कमेंट करें। यहाँ पे आपका जो राइट आंसर बनेगा वो होगा ऑप्शन ए। जो टू वे कम्युनिकेशंस नहीं होता है वो होता है लेक्चर। लेक्चर कभी टू वे कम्युनिकेशंस नहीं होता है। पैनल डिस्कशंस में होता है, two way communications group discussion में भी होता है एंड सिम्पोजियम में भी होता है। Next question, floating tip of icebergs of disease represents. ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एक बार सबरगंज एग्जाम्स के अंदर आया हुआ है। उसमें वो मतलब बहुत सारे एग्जाम पूछते भी हैं। फ्लोटिंग, जो फ्लोटिंग ऑफ आइसबर्ग जो फिनोमेना होता है उसमें जो फ्लोटिंग टिप होता है उसमें आपने देखा होगा एक ऐसा डायग्राम, जैसे ये वाटर होता है, देन ये एक आइस होता है, आइस का टुकड़ा होता है, इसका ऊपर वाला टिप एंड नीचे वाला सबमर्ज पोर्शन।
और ये इसका वाटर होता है। इसमें आपको बताना होता है कि जो ऊपर वाला टिप होता है, इसका जो फ्लोटिंग टिप होता है वो क्या इंडिकेट करता है। Option A clinical cases, option B undiagnosed cases, option C carriers, option D incubation period. तो जो फ्लोटिंग टिप होता है वो इंडिकेट करता है बेसिकली क्लिनिकल केसेस। तो option A is the right answer, यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर। जो इसका सबमर्ज पोर्शन होता है वो इंडिकेट करता है अनडायग्नोज केसेस को इंडिकेट करता है, और ये वाटर जो है वो टोटल पॉपुलेशन इंडिकेट करता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। Next question, the period between the entry of agent, the entry of agent of the disease and before appearance of clinical sign known as. तो राइट आंसर कमेंट करना आपको कि क्या होगा। तो वो पीरियड जिसमें कोई भी जो एजेंट है वो एंटर होता है बॉडी के अंदर, then appearance of clinical signs, clinical sign appear करता है, उस पीरियड को क्या बोलते हैं? Option A prodromal period, option B pre clinical period, option C incubation period, option D susceptible period. चारों जो ऑप्शन है मैं बताने वाला हूँ वन बाय वन। तो पहले आपको राइट आंसर बता देता हूँ मैं। यहाँ पे आपका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा incubation period, option C right होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें, इसमें आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो है the interval between the entry of disease, interval होता है entry of disease and appearance of earlier symptoms and the might indicate the start of disease before specific symptoms occur called prodromal period कहलाता है। प्रीकर्सर्स, प्रीकर्सर्स पीरियड भी बोल सकते हैं। एंड प्रोडोमल पीरियड किसको बोलते हैं? जो अर्लीस्ट साइन एंड सिम्टम्स होता है उसको प्रोडोमल पीरियड बोला जाता है। ये काफ़ी सीवियर फेज होती है। एंड जो नेक्स्ट होता है period for entry of pathogens definite defines diagnose of possible disease is called pre clinicals. जो अपन क्या करते हैं, डायग्नोस करते हैं पॉसिबल्स डायग्नोस, तो वो प्री क्लिनिकल पीरियड कहलाता है। और नेक्स्ट जो होता है period having little resistant and to a disease of foreign proteins called क्या बोलेंगे, ससेप्टिबल पीरियड्स बोलेंगे। Next question, the factor responsible for population explosions. जनसंख्या बढ़ने का जो मेन जो कारण होता है वो क्या है, फैक्टर कौन सा रेस्पॉन्सिबल है? ऑप्शन ए लाइफ स्टाइल है, ऑप्शन बी पॉवर्टी और सोशल फैक्टर है, ऑप्शन सी है compulsory education of childrens, option D है children are the gift of God. तो राइट आंसर कमेंट करें फटाफट।
यहाँ पे आपका जो राइट आंसर बनेगा वो होगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा, क्योंकि जब पहले ये मिथ था पुराने टाइम में कि बच्चे जो होते हैं वो भगवान का एक गिफ्ट होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जनसंख्या का ज़्यादा जनसंख्या बढ़ने का ये मेन फैक्टर था। Childrens are the gift of God, तो मेन ये फैक्टर था। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट होगा। India population cross 1 billion mark on. India की पॉपुलेशन 1 बिलियन क्रॉस हुई थी, कब हुई थी? ऑप्शन ए 11 अप्रैल 2000, ऑप्शन बी 11 मई 2000, ऑप्शन सी 11 जून 2001 या ऑप्शन डी 11 अप्रैल 2001। तो राइट आंसर कमेंट करें फटाफट। इंडिया की जो पॉपुलेशन है कब क्रॉस हुई थी 1 बिलियंस, तो राइट आंसर कमेंट करें फटाफट। यहाँ पे आपका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन बी 11 मई 2000 को इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो 1 बिलियन क्रॉस हुई थी। Option B is the right answer. ऐसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं एग्जाम से। Next questions, disorder like cancer, CHD, chronic heart disease, schizophrenia, IHD and mental retardations are example of. तो आपको ये बताना है कि कौन से एग्जाम्पल हैं जो डिसऑर्डर है वो। ऑप्शन से unfactorial disorder, option B multifactorial disorder, option C chromosomal disorder, option D genetic disorder. तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें कैंसर इंक्लूड है, हार्ट डिजीज है, सिजोफ्रेनिया है, आईएचडी है, मेंटल रिटार्डेशन है एंड बहुत सारी जो डिजीज है वो इंक्लूड होती है। तो इनको क्या बोला जाता है, एक मल्टीफैक्टोरियल डिसऑर्डर बोला जाता है। तो option B is the right answer, option B यहाँ पे राइट आंसर होगा। Next question, the nurse epidemiologist, nurse epidemiologist का क्या वर्क रहता है, क्या फंक्शंस रहता है वो बताना आपको। Option A is responsible for doing culture of all infections and drainage, and option B work in the laboratory to identify bacteria causing infections, option C decides what antibiotics should be prescribed for infections, या option D help helps providers of care to control infections. तो राइट आंसर कमेंट करें। यहाँ पे आपका जो राइट आंसर होगा, क्योंकि एपिडेमियोलॉजिस्ट जो नर्स होती है उसका बेसिकली जो मेन फोकस रहता है वो रहता है, वो क्या करती है, option D helps provides of care to control infections control के लिए।
Next question, in India recent census was held. Last जो अभी रिसेंट सेंसस हुआ वो कब हुआ था? Option A 2010, option B 2011, option C 2012, option D 2013। तो राइट आंसर कमेंट करें। यहाँ पे आपका राइट आंसर बनेगा वो बनेगा option B is the right answer. 2011 के अंदर हुआ था, देन अभी वापस 2021 को होगा। टेन इयर्स अप्रोक्स टेन ईयर के बाद में होता है, टेन ईयर्स का ड्यूरेशन होता है सेंसस का। First census India was taken in year, कौन से ईयर के अंदर फर्स्ट सेंसस लिया गया था? Option C 1871, option B 1881, option C 1890, option D 1910। यहाँ पे राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी 1881 के अंदर फर्स्ट सेंसस हुआ था इंडिया के अंदर। Next question, infections that appear within 48 hours. अगर विद इन 48 आवर के अंदर इन्फेक्शंस होता है of admission, after admission hospital is called, क्या बोलेंगे उसको? Option C community acquired infections, option B hospital acquired infections, option C ventilator associated pneumonia went to Y already, and option D all of the above. क्या बोल देंगे उसको? तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा, क्योंकि आफ्टर एडमिशन हॉस्पिटल के बाद में 48 आवर्स के अंदर जो इन्फेक्शन होता है वो कहलाता है हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन कहलाता है, तो इसको हॉस्पिटल एक्वायर्ड बोला जाता है। वेंटिलेटर एसोसिएटेड मतलब पेशेंट्स को आफ्टर वेंटिलेट करने के बाद में, वेंटिलेटर पर लेने के बाद में 48 आवर के अंदर वेंट अगर पेशेंट को इन्फेक्शन होता है या निमोनिया, तो वो कंडीशन बोला जाती है वेंटिलेटर एसोसिएटेड निमोनिया, वेंटिलेटर के कारण अगर हो रहा है तो। देन एक होता है आइट्रोजेनिक्स इन्फेक्शन होता है, आइट्रोजेनिक्स वो बोला जाता है, बेसिकली होता है हेल्थ केयर प्रोवाइडर है उसके कारण देखने को मिलता है। नेक्स्ट इसका जो क्वेश्चन है वो होने वाला है common type of nosocomial infections. Nosocomial infection जो हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन होता है उसको भी बोला जाता है नोजोकोमिनल इन्फेक्शन। उसका जो एग्जाम्पल है वो कौन सा है? बेस्ट एग्जाम्पल ऑप्शन से UTI urinary tract infections, option B meningitis, option C gastroenteritis, option D cellulitis. तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर बनेगा वो होगा ऑप्शन ए। यूटीआई जो है वो बेसिकली यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस देखा जाता है हॉस्पिटल्स के अंदर, मोस्ट कॉमन इन्फेक्शंस बोल सकते हैं। देन इसके साथ में एक और इन्फेक्शन होता है वो होता है आरटीआई, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी देखने को मिलता है। तो दोनों आपको याद रखने हैं, ये दोनों देखने को मिलते हैं।
तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, common type of nosocomial infections हो गए यहाँ पे। Then next जो क्वेश्चन है, which is one is the not include in prevention of hospital acquired infection. कौन सा फैक्टर इंक्लूड नहीं होगा प्रिवेंशन के लिए hospital acquired infection? Option C hand hygiene, option B proper aseptic techniques, option C antibiotics for all patients, option D proper segregation and disposal of waste. तो एक एक अच्छा मेथड होता है हैंड वॉशिंग, इससे हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन चांसेस कम होते हैं। प्रॉपर असेप्टिक टेक्निक्स भी अच्छा मेथड है। ऑप्शन डी जो है proper segregation and disposable waste, ये भी एक अच्छा मेथड है। ऑप्शन सी ऑल पेशेंट्स के लिए अपन एंटीबायोटिक्स, ये एक ट्रीटमेंट होता है ना कि प्रिवेंशन होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। Next question, ASHA accredited social health activist exam, इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है। वर्क एट कौन किस लेवल पे वर्क करती है? Option C community level, option B village level, option C PHC level, option D district level. तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, विलेज लेवल पे वर्क करती हैं। Next important question, the multipurpose worker in general serves rural populations, कितनी होती है multipurpose worker? Option C less than five hundred, option B one thousand, option C three hundred three thousand, option D five thousand. तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा वो होगा option D, option D right answer. Five thousand पे मल्टीपर्पज वर्क होता है। Next very important question, all are the national agency working for child welfare work करती हैं एक्सेप्ट एक को छोड़ के। Option A Red Cross Society, option B Child Relief and U, option C के अंदर W H O, option D Indian Council for Child Welfare. तो जो डब्ल्यू एच ओ है वो बेसिकली वर्क नहीं करती है चाइल्ड वेलफेयर के लिए, वो ऑल जो हेल्थ इंडिया में जो ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए हेल्थ लेवल के लिए वर्क करती है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो इसके अलावा जो तीनों जो एजेंसीज है वो चाइल्ड वेलफेयर वेलफेयर के लिए काम करती है। Next very important question, founder of Red Cross Society, ये नॉर्सेट का क्वेश्चन है, 2020, 2020 का क्वेश्चन है। Option A Henry Fords, option B Henry Dunants, option C Henry Browns, option D Henry Cleaves. तो यहाँ पे राइट आंसर बताएं, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी हेनरी डुनांट्स जो है वो रेड क्रॉस सोसाइटी का फाउंडर है। तो दोस्तों ये तो थे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे एग्जाम के लिए। तो इसके जो कितने आपके टोटल राइट हुए तो लास्ट में कमेंट जरूर करें, like share and subscribe and bell icon को साथ में ज़रूर दबाएं ताकि सबसे पहले notification आपको मिले।